अभी आपने जो नियोजन एवं नियंत्रण में जो संबंध समझा, ये इस चैप्टर का इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। बच्चों इसकी तैयारी अच्छे से करिएगा क्योंकि ये जो क्वेश्चन है वो अक्सर परीक्षाओं में पूछा जाता है। आइए अब एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन जानने के बाद नेक्स्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, जो कि है प्रोसेस, किसका? नियंत्रण का, की प्रक्रिया। मतलब अब हम पढ़ेंगे कि नियंत्रण किस तरह किया जाता है। अब नियंत्रण की प्रक्रिया का जो चार्ट या फ्लो चार्ट आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, इसमें पाँच इंपॉर्टेंट स्टेप्स होते हैं। इन महत्वपूर्ण क्रियाओं को करने के बाद ही यह नियंत्रण की जो प्रक्रिया है वो पूरी होती है। आइए हम इस नियंत्रण की प्रक्रिया को एक एक करके अच्छे से समझते हैं। पहला है प्रगति प्रमापों का निर्धारण। इस स्टेप में क्या होता है कि प्रमापों का निर्धारण किया जाता है, जिस बेसिस पे क्या किया जाएगा, जो रिजल्ट्स आएँगे उनको क्या किया जाएगा, कंपेयर किया जाएगा, और जो ऑब्जेक्टिव है वो फाइंड आउट हुआ है कि नहीं, या प्राप्त किया गया है या नहीं किया गया है, उनके बीच के विचलन को प्राप्त किया जाएगा। विचलन बच्चों इंग्लिश में इसे हम डेविएशंस कहते हैं, ठीक है। तो इसमें क्या होता है कि प्रमापों को डिसाइड किया जाता है कि किस तरह के प्रमाप होंगे। अब अगर हम प्रमापों की चर्चा करें तो प्रमाप दो तरह के होते हैं, एक होता है संख्यात्मक प्रमाप और दूसरा होता है गुणात्मक प्रमाप। संख्यात्मक प्रमाप क्या होते हैं, इसे इंग्लिश में क्या कहते हैं, क्वांटिटेटिव कहते हैं। और गुणात्मक क्या होते हैं, जिसे इंग्लिश में क्वालिटेटिव कहते हैं। संख्यात्मक प्रमाप में ऐसी चीज़ें आती हैं जिन्हें हम संख्या के रूप में नाप सकते हैं या मेजर कर सकते हैं, जैसे उत्पादन में लगाई गई लागत, अर्जित किया गया लाभ, कितना व्यय हो रहा है, कितनी आय हुई है। तो ये सब चीज़ें होती हैं किसमें आती हैं, संख्यात्मक प्रमापों के अंतर्गत आती हैं। उसी तरह अगर हम गुणात्मक यानी क्वालिटेटिव प्रमाप समझें तो इसके अंतर्गत क्या आएगा। अब इसे किस तरीके से मेजर किया जाएगा? अगर मैं एक कंपनी की एम्प्लॉय हूँ तो मेरा मोटिवेशन लेवल कितना है, क्या इसे मेजर किया जा सकता है? नहीं। अब किसी कंपनी में उसके एम्प्लॉयज़ की मोटिवेशन लेवल को मेजर करना है तो किस तरह मेजर करेंगे कि वहाँ पर जो लोग काम कर रहे हैं उनके जो एब्सेंटी रेट यानी उनमें वो कितने दिन आ रहे हैं, कितने दिन नहीं आ रहे हैं, ये जानना। दूसरी चीज़ ये जानना कि जो उनके जो श्रम परिवर्तन की दर है वो कैसे हैं।
श्रमिकों के साथ संबंधित संबंध कैसे हैं, वहाँ पे जो झगड़े हैं उनकी दर क्या है, इन दरों को क्या किया जा सकता है, मेजर किया जा सकता है और नापा जा सकता है। इन्हीं दरों के बेसिस पे क्या होगा, यहाँ पे पता चल पाएगा कि जो गुणात्मक प्रमाप है वो किस तरीके से नापे जा सकते हैं। हमने बच्चों प्रमापों के दो प्र-, प्रकार समझे। अब इन दो प्रमापों के प्रकार समझने के बाद हम देखते हैं कि प्रमापों के आधार क्या हो सकते हैं। प्रमाप चार के चार आधार हो सकते हैं। ये हैं किस्म, मात्रा, लागत, समय। किस्म, जो रॉ मटेरियल यूज़ हो रहा है उसकी क्या क्वालिटी है, ठीक है, जो हम सर्विस या प्रोडक्ट्स जो कस्टमर को दे रहे हैं वो किस तरीके का है, वो भी किस्म में इंक्लूड होगा। अब मात्रा, कितनी क्वांटिटी में, रॉ मटेरियल कितनी क्वांटिटी में, या जो फाइनल प्रोडक्ट है या अंतिम उत्पाद है उसकी क्वांटिटी क्या है, और लागत कितनी लग रही, कितना पैसा लग रहा है, इन्वेस्टमेंट क्या हो रहे हैं, उसमें व्यय कितना हो रहा है, ये सारी चीज़ें लागत में आएगा। समय का निर्धारण, जो हमें ऑब्जेक्टिव अचीव करना है वो समय, उसके लिए कितना समय निर्धारित किया गया है, क्या वो उस समय तक पूरा हो सकता है, ये सारी चीज़ें प्रमापों के आधार माने जाते हैं। अब जो स्क्रीन पर आप चार्ट देख रहे हैं ये डिफरेंट फंक्शनल एरियाज़ में प्रयोग होने वाले प्रमाप हैं। इसे कहते हैं विभिन्न कार्यात्मक क्षेत्र में प्रयोग होने वाले प्रमाप। अब अगर हम उत्पादन के क्षेत्र में देखें तो पहला प्रमाप किस्म, दूसरा प्रमाप मात्रा, तीसरा प्रमाप लागत और चौथा प्रमाप समय होगा। उसी तरह अगर हम दूसरे कार्यात्मक फंक्शन की ओर या क्षेत्र की ओर चलें तो दूसरा कार्यात्मक क्षेत्र विपणन है। उसका पहला प्रमाप बिक्री मात्रा, दूसरा बिक्री खर्च, तीसरा बिक्रीकर्ताओं का लक्ष्य होगा। उसी तरह हम तीसरा कार्यात्मक क्षेत्र सेवी वर्गीय देखें तो उसमें पहला प्रमाप श्रम संबंध, दूसरा प्रमाप श्रम परिवर्तन दर, तीसरा प्रमाप अनुपस्थिति दर और चौथा प्रमाप जो होगा झगड़ों की दर होगा। अंतिम हम वित्त एवं लेखन देखें तो उसमें पहला प्रमाप होगा पूंजीगत माप, दूसरा प्रमाप होगा पूंजी प्रवाह और तीसरा प्रमाप होगा तरलता। तो इस तरीके से जो कार्यात्मक क्षेत्र हैं उसमें प्रयोग होने वाले प्रमापों को हम समझ सकते हैं। अब बच्चों जब प्रगति प्रमापों का निर्धारण होता है तो उसमें ध्यान रखने वाली बातें कौन-कौन सी हो सकती हैं? जो प्रमाप यानी स्टैंडर्ड सेट किए जा रहे हैं वो तर्कयुक्त होने चाहिए, यानी रीजनेबल होने चाहिए।
ना तो वो इजीली गेन कर सके और न ही उनको पाने में बहुत कठिनाइयों का सामना करना पड़े। अगर वो इजीली हम गेन कर लेते हैं या आसानी से प्राप्त कर लेते हैं, उस स्थिति में क्या होगा, जो कर्मचारी होंगे वो कार्य को सीरियस नहीं लेंगे या उनको बोरिंग फील होने लग जाएगा। और अगर बहुत कठिन होगा तो उनको उस कार्य को करने में बहुत समस्याएँ आएँगी और अगर वो कार्य लंबा खींच गया तो उदासीन भी हो जाएगा, साथ ही साथ वो क्या हो जाएगा, अपने ऑब्जेक्टिव को पारे, पार, अपने ऑब्जेक्टिव को वो प्राप्त नहीं कर पाएगा, जिससे जो होने वाला लाभ है वो उन्हें अर्जित नहीं होगा। तो इसीलिए जो पहला इसका ध्यान रखने वाली बात ये है कि जो प्रमाप हम तय करेंगे या जो मैनेजमेंट तय करेगी वो क्या होने चाहिए, रीजनेबल होने चाहिए या तर्कयुक्त होने चाहिए। दूसरा इसमें ध्यान रखने योग्य बात, बात ये होनी चाहिए कि जो प्रमाप होते हैं वो मापने योग्य होने चाहिए। उनमें जो इकाइयाँ होती हैं वो इस तरह की होनी चाहिए कि जो मेजरेबल हो या मापने योग्य हो। तीसरा जो ध्यान रखने योग्य बातें हैं तीसरी वो ये है कि वो लोचपूर्ण होनी चाहिए, फ्लेक्सिबल। मतलब अगर समय और परिस्थिति ऐसी है कि उन प्रमापों में थोड़ा बहुत चेंजेस करना है तो वो चेंजेस कर सकते हैं, ऐसी प्रमाप तय होने चाहिए या ऐसे स्टैंडर्ड्स बनाए जाने चाहिए। चौथी जो ध्यान रखने योग्य बात है कि ये जो प्रमाप होते हैं वो सरल एवं स्पष्ट होने चाहिए, अर्थात उनको आसानी से जो है अपने अधीनस्थों को समझाया जा सके, ऐसे ही रीजनेबल और सरल एवं स्पष्ट जो प्रमाप हैं या स्टैंडर्ड्स हैं उनको तय करना चाहिए। अंतिम ध्यान रखने योग्य बात यह है कि निर्धारण के समय विचलन की सीमाएँ निर्धारित कर देनी चाहिए। अर्थात जब स्टैंडर्ड्स डिसाइड किए जाते हैं, डिफाइन किए जाते हैं या प्रमाप जब निर्धारित किए जाते हैं तो किस बिंदु किस बिंदु पर उसका विचलन पॉइंट स्टार्ट होगा या कहाँ से उसका विचलन काउंट किया जाएगा या मेजर किया जाएगा, उसका मूल्यांकन किया जाएगा, यह पहले से ही क्या कर देना चाहिए, निर्धारित कर देना चाहिए। तो बच्चों ये कुछ ध्यान रखने योग्य बातें मैंने बताई आपको प्रमापों के निर्धारण के समय। अब दूसरा बिंदु आता है या दूसरा स्टेप जो है वो है वास्तविक प्रगति का मापन। अब वास्तविक प्रगति का मापन कैसे होगा बच्चों? देखिए वो दो तरीके से हो सकता है। पहली चीज़ कब होगी, जब जो कार्य है वो प्रगति पर है, मतलब वर्क is on process. उस समय जब मापन किया जाएगा तो किस तरीके का कार्य होगा, सुपरविजन वाला कार्य होगा। उस समय जब उनको स्टैंडर्ड से मेजर किया जाएगा तब इन फ्यूचर अगर कोई हानि होने वाली है उस वजह से तो उसको तुरंत रोका जा सकता है और उसके लिए सुधारात्मक कार्य किए जा सकते हैं।
और दूसरा आप कब किया जा सकता है? जब पूरा कार्य कंप्लीट हो गया है या पूरा कार्य समाप्त हो गया, उसके बाद जब स्टैंडर्ड से उसका मूल्यांकन किया जाएगा या प्रमापों से उनकी तुलना की जाएगी, उस समय क्या होगा कि अब जो कार्य हो चुके हैं या जो उनसे हानियाँ हो चुकी हैं उनको तो पूरा नहीं किया जा सकता, लेकिन इन फ्यूचर या भविष्य में ऐसी समस्याएँ न उत्पन्न हो या इस प्रकारियों, इस प्रकार की हानियों का सामना न करना पड़े, इसके लिए क्या कर सकते हैं, नेसेसरी एक्शंस या ज़रूरी कदम उठाए जा सकते हैं। अब इसमें बच्चों जो ध्यान रखने योग्य बातें हैं वो कुछ इस प्रकार हैं कि कार्य प्रगति के जो आंकड़े होते हैं वो पूरी तरह सही होने चाहिए। दूसरी बात है कि आंकड़े निरंतर तैयार किए जाने चाहिए। जो ऑब्जर्वेशंस लिए जाते हैं वो हमेशा नए-नए लिए जाए। जिस तरह का वर्क ऑन प्रोग्रेस चल रहा है उस समय उसका ऑब्जर्वेशन ले लेना है बच्चों। उसके बाद आता है आंकड़े निरंतर तैयार किए जाने। उसके बाद जो तीसरा बिंदु है वो है प्रगति मापने के मापदंड उसी इकाई में होने चाहिए जैसे कि प्रमाप तय करने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। और इसका जो अंतिम ध्यान रखने योग्य बात है वो ये है कि प्रगति मापन पद्धति शीघ्र विचलन प्रकट करने वाली होनी चाहिए। तो बच्चों जब वास्तविक प्रगति का मापन करते हैं उसके लिए हमें क्या-क्या चीज़ें ध्यान रखनी चाहिए वो निम्न बिंदुओं से स्पष्ट होती हैं। इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं तीसरे स्टेप की ओर, जो कि इसका तीसरा स्टेप है। ये कहता है कि वास्तविक प्रगति की प्रमापों से तुलना। जैसे कि बच्चों मैंने आपको पहले बताया था कि पॉजिटिव डेविएशन, नेगेटिव डेविएशन और ज़ीरो डेविएशन, मतलब धनात्मक विचलन, ऋणात्मक विचलन और शून्य विचलन। अब जब ऋणात्मक विचलन है तब तो मैनेजमेंट क्या करता है, ऑब्वियसली कि उन्हें लॉस हो रहा है तो क्यों लॉस हो रहा है इसका पता करता है। लेकिन जब धनात्मक विचलन है तो वहाँ पे भी इम्पोर्टेंट है कि उन विचलनों का रीज़न, उसके पीछे जो कारण है उसको जाना जाए और इससे और कितनी अच्छी तरह तरह बढ़ाया जा सकता है। मतलब जो लाभ अर्जित किया गया है उस लाभ को और अच्छी तरह किस तरह प्राप्त किया जा सकता है वो जाना जाए। तो इसलिए धनात्मक और ऋणात्मक दोनों तरह के जो विचलन प्राप्त होते हैं प्रमापों से तुलना करने के बाद, उन दोनों ही विचलनों का अध्ययन करना ज़रूरी है। इसके बाद हम आते हैं चौथे स्टेप पे, जो कि कहता है कि विचलनों का विश्लेषण करना। बच्चों विचलनों का विश्लेषण कैसे होगा? विचलनों का जो विश्लेषण होगा इन चार क्वेश्चंस के बेसिस पे होता है।
पहला क्वेश्चन है कि क्या प्रमाप प्राप्त हो सकता है, मतलब जो स्टैंडर्ड्स तय किए गए हैं क्या हम उसको प्राप्त कर सकते हैं? अगर हाँ, स्टैंडर्ड्स इस तरीके के हैं, रीजनेबल हैं, तर्कयुक्त हैं और समझ में आने योग्य हैं और ऐसी प्रगति चल रही है कार्य की कि उनको प्राप्त किया जा सकता है, तो कोई दिक्कत नहीं, कार्य अपनी गति के अनुसार चलेगा। हम आएंगे दूसरे क्वेश्चन पे जो इसके बाद आता है। दूसरा क्वेश्चन कहता है कि क्या विचलन स्वीकार्य है, मतलब जो डेविएशन आ रहे हैं कार्यों के बीच या वर्क इन प्रोग्रेस, जब कार्य चल रहा है तो जो डेविएशंस आ रहे हैं क्या वो स्वीकार्य है? हाँ, इतना अंतर तो आ सकता है, ठीक है। तो अगर ये अंतर स्वीकार्य हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं है, अभी भी कार्य अपनी प्रगति पर चलेगा। अब कार्य आगे बढ़ेगा नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, जो कि कहता है क्या प्रमाप स्वीकार्य हैं, क्या स्टैंडर्ड्स जो हमने डिसाइड किए थे वो एक्सेप्टेबल हैं? अगर हाँ, तो जो डेविएशंस आ रहे हैं या जो विचलन आ रहे हैं उनका कारण जानना है यहाँ पर, ठीक है। और अगर विचलनों का कारण समझ में आ गया, पता चल गया, तो उसको क्या करना है, उसके लिए सुधारात्मक कार्य करना है। और अगर ऐसा नहीं है, अगर ऐसा लगता है कि प्रमाप ही गलत है, तो उसके लिए क्या करना है, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ना है कि प्रमाप का पुनर्निर्धारण करना है क्या। अगर आपके प्रमाप या सेट स्टैंडर्ड्स ही गलत आपको लग रहे हैं तो यहाँ पे क्या करना है, जो फिर से स्टैंडर्ड्स डिफाइन करने हैं और जो काम हुआ है उसको क्या करना है, उसकी प्रोग्रेस के अनुसार उसका मूल्यांकन करना है। यहाँ पे जो चौथा स्टेप है, हम इसको इस तरीके से समझते हैं कि विचलनों का विश्लेषण किस तरह किया जाता है। अब बच्चों इसमें जो मुख्य बिंदु आता है कि डेविएशन टॉलरेंस लिमिट, इसमें दो टॉलरेंस लिमिट है, इसको हिंदी में कहते हैं कि विचलन सहसीमा किस तरीके की होती है। इसमें दो तरह की सहसीमाओं के बारे में हम जानेंगे। पहली है महत्वपूर्ण बिंदुओं पर नियंत्रण का सिद्धांत, यानी क्रिटिकल पॉइंट कंट्रोल। देखिए बच्चों इसको किस तरीके से समझ सकते हैं। मान लीजिए एक फैक्ट्री है, उसको अपना प्रोडक्शन करना है और उस प्रोडक्शन के दौरान जो प्रोडक्ट प्रोड्यूस होता है, मतलब जो उत्पाद बनता है, उसको अपने कस्टमर तक पहुंचाने में जो लागत लगती है, हम दोनों के विचलनों को देखेंगे, ठीक है। तो प्रोडक्शन में मतलब उत्पादन के समय जो विचलन आता है, मान लीजिए वो दस परसेंट का आता है, और यहाँ पे जब हम जो उत्पाद बना है उसको पहुँचा रहे हैं किसके पास, अपने कस्टमर के पास, तो उसमें जो विचलन आ रहा है वो कितने का आ रहा है, पाँच परसेंट का आ रहा है। तो हो क्या रहा है कि दस परसेंट और पाँच परसेंट हमें दिख रहा है, लेकिन एक प्रोडक्शन यूनिट के लिए क्या ज़रूरी है, उसके प्रोडक्शन में लगने वाली लागत को कंट्रोल करना ज़रूरी है। वहाँ पे इतना बड़ा डेविएशन तो एक्सेप्टेबल नहीं है, तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, उसका जो की रिजल्ट एरिया है यानी प्रोडक्शन वाला, कि उत्पादन में इतना डेविएशन या इतना विचलन क्यों आ रहा है, वो क्या करेगा, उसकी ओर चिंता करेगा और उसको कंट्रोल करेगा। चूँकि ये जो पैकेज पैकेजिंग करके हम जो प्रोडक्ट अपने कस्टमर तक पहुंचाते हैं, उसके लिए हम क्या करेंगे, कस्टमर्स को सर्विस दे रहे हैं तो उसके लिए हम चार्ज करते हैं, तो वो चार्ज कौन पे करेगा, कस्टमर पे करेंगे। और ये चार्ज जो डेविएशन आ भी रहा है, चूँकि ये डेविएशन बहुत ज़्यादा नहीं है, कम है, तो इसको हम क्या करेंगे, इसको छोड़ देंगे। तो इम्पॉर्टेंट बात क्या है, कहने का मतलब ये है कि जो महत्वपूर्ण बिंदु है, केवल जो मैनेजमेंट है या प्रबंध है, उनको उन बिंदुओं पर ध्यान देना चाहिए और उनसे होने वाले विचलनों पर ध्यान देना चाहिए। अगर हानि हो रही है तो उसके लिए भी सुधारात्मक कार्य करना चाहिए, और अगर लाभ हो रहा है तो उस लाभ को और किस तरीके से हम अर्जित कर सकें उसकी ओर ध्यान देना चाहिए। इसके बाद हम दूसरे आ, हम डेविएशन टॉलरेंस लिमिट की ओर चलते हैं, जिसे कहते हैं अपवाद द्वारा प्रबंध का सिद्धांत। बच्चों इसमें क्या होगा आप देखिए, इसमें जो टॉलरेंस जो है या फिर हम डेविएशन कह सकते हैं, जो डेविएशन अगर बहुत कम है किसी रीज़न से या किसी भी उसमें, मान लीजिए जो ऋण है वो तीन परसेंट का डेविएशन दिखा रहा है, डूबता ऋण, तो उसके लिए मैनेजमेंट को या प्रबंध को ज़्यादा चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, उसके ऊपर मैनेजमेंट को उसके लिए प्रेशर लेने की ज़रूरत नहीं है। उसको क्या करना है कि उसको छोड़ देना है। जब डेविएशन या विचलन बहुत ज़्यादा आएगा तब उसके लिए मैनेजमेंट को परेशान होने की ज़रूरत है और उसके लिए सुधारात्मक कार्य करने की ज़रूरत है। तो बच्चों इस तरीके से हमने दो टॉलरेंस लिमिट्स को समझा जो डेविएशन के लिए होते हैं। अब इनके लिए हम जो महत्वपूर्ण बिंदुओं पर इन जो नियंत्रण एवं अपवाद द्वारा जो प्रबंध के लाभ हैं उनको जानेंगे। आइए जानते हैं कि वो लाभ कौन-कौन से हैं। इसमें पहला लाभ है कि महत्वपूर्ण विचलनों पर ध्यान देने से समय व प्रयासों की बचत होती है। दूसरा है प्रबंधकों को ध्यान महत्वपूर्ण क्षेत्र पर देते रहना चाहिए और छोटी-छोटी समस्याओं में नहीं उलझना चाहिए, बल्कि उनको सुधारात्मक कार्य, अगर बड़ी समस्याएं होकर होती हैं तो उनके सुधारात्मक कार्य की ओर ध्यान देना चाहिए।
फिर बात आती है जटिल एवं महत्वपूर्ण समस्या को तुरंत हल कर लेना चाहिए। तो बच्चों, इससे हमने जो महत्वपूर्ण बिंदुओं पर नियंत्रण एवं अपवाद द्वारा प्रबंध के लाभ को जाना। अब क्या कारण हो सकते हैं विचलन के? विचलन के कई कारण हो सकते हैं बेटा। या तो ये मानवीय हो सकते हैं, या तो ये अनिश्चित घटनाएँ हो सकती हैं, या तो ये विभिन्न रुकावटें जो आती हैं उनके कारण हो सकती हैं। अब हम इसको समझते हैं कि किस तरीके से होती हैं। अगर ये मानवीय होंगी तो किस तरीके से होंगी? अगर मानव कुशल नहीं होंगे तो ये आ, क्या हो जाएँगी? यहाँ पे जो डेविएशंस या विचलन आएँगे। अगर हम इसमें अनिश्चित घटनाएँ लिखें तो अगर रॉ मटेरियल सही समय पे नहीं मिल पा रहा है या उसकी कीमत बढ़ गई है या श्रम परिवर्तन की दर बढ़ गई है या आ, क्या बोलते हैं एम्प्लॉय एबसेंटीज़ बढ़ गया है या लोग ज़्यादा से ज़्यादा अनुपस्थित रहने लग गए हैं अनुपस्थिति की दर जिसे कहते हैं वो बढ़ गई है तो इस स्थिति में क्या होगा कि डेविएशंस आएँगे या विचलन प्राप्त होंगे। अगर विभिन्न रुकावटें देखें तो मार्केट में जो शेयर्स या मार्केट में जो उतार चढ़ाव आते रहता है, वो जो रुकावटें आएँगी उस वजह से भी डेविएशंस आते रहते हैं। फिर आते हैं गलत प्रमाप, यदि स्टैंडर्ड्स ही गलत हमने ले लिए हैं तो उस बेसिस पे भी क्या होगा, उस बेसिस पे भी होगा कि डेविएशंस या विचलन आएँगे। और सुविधाओं की कमी, मान लीजिए किसी फैक्ट्री में प्रॉपर एयर हवा नहीं है, प्रॉपर रोशनी नहीं है, प्रॉपर मशीनें नहीं हैं, तो इन स्थितियों में भी क्या हो जाएँगे रिसोर्सेस, मतलब अगर उन पर इसके पास सुविधाएँ नहीं हैं तो इन स्थितियों में भी विचलन हमें प्राप्त हो सकते हैं या ये विचलनों का कारण हो सकते हैं। अब चौथे स्टेप को अच्छे से जानने के बाद आइए हम अगले अंतिम स्टेप की ओर चलते हैं, जो कि है सुधारात्मक कार्यवाही करना। अब मैं विचलन समझ में आ गया, विचलन प्राप्त हो गया, विचलनों की तुलना हो गई। अब इसके लिए हम सुधारात्मक कार्यवाही कैसे कर सकते हैं? देखिए बच्चों, ये दो तरीके से हो सकते हैं, वास्तविक प्रगति में कमी को दूर करके और दूसरा भविष्य में इसकी जो है दोबारा पुनरावृत्ति ना हो इसको करके। मान लीजिए वास्तविक समस्या ये है कि मशीनें ख़राब हो जा रही हैं, मशीनों को सर्विसिंग की ज़रूरत है, तो उस समय क्या होगा, मशीनों को का मेंटेनेंस होगा, उनकी सर्विसिंग होगी और आगे ये समस्याएँ दोबारा ओकर ना हो और ये हानियाँ दोबारा कंपनी को ना झेलनी पड़े, इसके लिए क्या किया जाएँगे, और परमानेंटली उन मशीनों को अच्छी तरीके से दुरुस्त कराया जाएगा या उनके पार्ट्स को चेंज किया जाएगा, या हो सकता है कि मशीनें बहुत पुरानी हो गई हों और वो जर्जर हो गई हों, काम ना सही कर पा रही हों, तो ये भी पॉसिबिलिटीज़ हैं कि अगर उन फर्म्स के पास प्रॉपर फंड होगा तो वो क्या करेंगी, मशीनों को एक्सचेंज कर देंगी या नई मशीनों को उनकी जगह पर लगा देंगी। तो इस तरीके से दो सुधारात्मक कार्य किए जा सकते हैं। और इसमें ध्यान रखने वाली बातें क्या-क्या हो सकती हैं, आइए हम उनको जानते हैं।
ध्यान रखने योग्य बातें ये हैं कि पहली बात है कि विचलनों को पूर्णतया जांच पड़ताल कर लेने के बाद ही क्या करना चाहिए, मूल्यांकन करना चाहिए। दूसरी चीज़, गलत प्रमाप अगर सेट होते हैं या गलत स्टैंडर्ड्स होते हैं तो उनको पहले ठीक कर लेना चाहिए, उसके बाद ही क्या करना चाहिए, उनका जो वर्क है उसका मूल्यांकन करना चाहिए प्रमापों से। उसके बाद आता है प्रबंध, वही जो प्रबंधक है, जो व्यक्ति उसमें पहले से एंगेज है कार्य में, उस वही व्यक्ति क्या होना चाहिए, मूल्यांकन के समय होना चाहिए, ठीक है, क्योंकि उसका सीधा संबंध किससे है, कार्य से है, तो वो कार्य को अच्छे तरीके से जानता और समझता है। उसके बाद बात आती है कि कार्यवाही जो होती है शीघ्र की जानी चाहिए, भविष्य में होने वाली हानियों से बचना चाहिए। जो विचलन हमें मिले हैं, जो हमें सुधारात्मक कार्यवाही होनी चाहिए उसके लिए तुरंत कर देनी चाहिए, जिससे कि भविष्य में इन हानियों से बचा जा सके। और अंतिम जो ध्यान देने योग्य बात यह है कि आवश्यकता अनुसार नीतियों, नियमों और स्टैंडर्ड्स यानी प्रमाप, उनको भी क्या अगर ज़रूरत है तो चेंज कर सके या उनमें कुछ थोड़े से चेंजेस ला करके क्या क्या जैसे वर्क को उसके बाद ही या कार्य को उसके बाद ही उससे मूल्यांकन करना चाहिए। तो बच्चों जो ये है, इससे हमने क्या समझा, एक नियंत्रण की प्रक्रिया क्या है उसको स्टेप बाय स्टेप में समझा। पहला स्टेप क्या समझा कि प्रगति प्रमापों का निर्धारण कैसे करना है, फिर वास्तविक प्रगति देखी उसकी, फिर वास्तविक प्रगति के प्रमाप की तुलना की, फिर विचलनों का विश्लेषण किया और उसके बाद सुधारात्मक कार्यवाही की। बच्चों हमने यहाँ सुधारात्मक कार्यवाही कर ली, परंतु मात्र सुधारात्मक कार्यवाही कर देने से ही नियंत्रण का जो कार्य है वो पूरा नहीं होता, अपितु यह भी देखना पड़ता है कि इस कार्यवाही का वास्तविक परिणामों पर क्या प्रभाव पड़ा और यदि नकारात्मक परिणाम मिलते हैं उस पर पुनः सुधारात्मक कार्यवाही करनी चाहिए। इसलिए जो है हम नियंत्रण यानी CONTROLLING को एक निरंतर चलने वाली क्रिया या कंटिन्यूअस प्रोसेस कहते हैं। तो इस तरीके से हमने नियंत्रण की प्रक्रिया को समझा। आइए अब हम प्रबंधकीय नियंत्रण की तकनीकों को जानते हैं कि कौन-कौन सी टेक्निक्स का यूज़ किया जा सकता है CONTROLLING में। पहली जो है परंपरागत तकनीक है और दूसरी है आधुनिक तकनीक। परंपरागत तकनीकों को हम शुरू करते हैं कि परंपरागत तकनीकों में कौन-कौन सी तकनीकें जुड़ी हुई हैं या कौन-कौन सी तकनीकें आती हैं। इसमें जो पहली तकनीक ली जाती है वो है व्यक्तिगत अवलोकन यानी पर्सनल ऑब्जर्वेशन। इसमें क्या किया जाता है बच्चों, अब चूँकि परंपरागत तकनीकें हैं, ये बहुत ही पुरानी तकनीकें हैं, अब ये तकनीकें कम यूज़ होती हैं या कम इस्तेमाल में लाई जाती हैं और बहुत सी कंपनियाँ ऐसी भी हैं जो इनको इस्तेमाल भी नहीं करती, लेकिन कुछ एक छोटी कंपनियाँ हैं जो इनको यूज़ करती हैं। तो पर्सनल ऑब्जर्वेशन जो टेक्निक है, वो जो टेक्निक है ये सबसे इजीली यूज़ आने वाली टेक्निक है। इस तकनीक में क्या किया जाता है कि जो प्रबंधक है वो ऑब्जर्वेशन लेता है, मतलब वो क्या करता है, जो अवलोकन है वो अवलोकन को लेता है और उसको नोट डाउन करता है। अब उस अवलोकन को क्या करता है, वो जो पहले कार्य किए गए थे उनसे अभी के कार्य को क्या करता है, मेजर करता है। तो इस तरीके से उसके लिए यह कार्य करना बहुत आसान रहता है और इस बेसिस पे कि हमारा लाभ लास्ट ईयर से ज़्यादा है या लास्ट ईयर से कम है, यह निकालना एक इजी टास्क हो जाता है। तो ये पहली टेक्निक थी। दूसरी टेक्निक कहती है कि संख्या शास्त्रीय प्रतिवेदन टेक्निक, जिसे हम स्टैटिस्टिकल रिपोर्ट्स भी कहते हैं। इसमें क्या किया जाता है, ग्राफिकल यानी रेखा चित्र के द्वारा क्या किया जाता है, जो स्टैटिस्टिक वर्ड्स यूज़ करते हैं हम, जैसे औसत निकालते हैं या क्या करते हैं, प्रतिशत निकालते हैं, अनुपात निकालते हैं, इन चीज़ों का इस्तेमाल में लाते हैं। किन के लिए, लागत के लिए, उत्पादन के लिए, होने वाले व्यय के लिए, इन सारे इनको जो हमसे डेटा मिलता है उनको औसत, प्रतिशत, अनुपात के रूप में यूज़ करके हम एक ग्राफ निर्मित करते हैं या फिर क्या कर सकते हैं, उसके लिए एक चार्ट बना सकते हैं और इनकी मदद से हम जो विचलन है उनका पता लगा सकते हैं कि कार्य की प्रगति क्या है। तो इस तरीके से हमने सांख्यिकीय संख्या शास्त्रीय प्रतिवेदन यानी स्टैटिस्टिकल रिपोर्ट्स को जाना। जो तीसरी तकनीक है वो है समविच्छेदी विश्लेषण टेक्निक, जिसे ब्रेक इवन एनालिसिस कहते हैं। ये जो होती है वो विशेषकर लागत और लाभ के बीच में जो संबंध है उसको दर्शाती है। इसमें क्या होता है, आप जो चित्र इसमें स्क्रीन पर देख रहे हैं उसमें आप देख रहे हैं ग्राफ, जिसमें दिख रहा है कि ये जो ग्राफ है लागत और लाभ के बीच में बना है। अब यहाँ पे देख रहे हैं दो रेखाएं जो हैं एक बिंदु पर जाकर के मिलती हैं और ये जो बिंदु है यही कहलाता है समविच्छेदी बिंदु। और इस समविच्छेदी बिंदु के बाद ही डिसाइड होता है कि जो हमने कार्य किया है उसकी प्रगति क्या है। अगर जो कार्य की प्रगति हम देखें समविच्छेदी बिंदु के दाईं ओर होगी, अगर जाती है वो काउंटिंग या वो डेटा ग्राफिकल तौर से समविच्छेदी बिंदु के दाईं ओर जाएगा तो वहाँ पे यह पता चलता है कि जो कार्य है वो लाभ की ओर अग्रसर है। और अगर हमारी जो कार्य की प्रगति है वो समविच्छेदी बिंदु के बाईं ओर होगी तो उससे क्या पता चलेगा कि ये हानि की ओर जा रही है। अब समविच्छेदी बिंदु के लिए जो सूत्र उपयोग में लाया जाता है कुछ इस प्रकार है कि समविच्छेदी बिंदु बराबर स्थायी लागत बटे प्रति इकाई विक्रय मूल्य ऋण प्रति इकाई परिवर्तन लागत। समविच्छेदी बिंदु को हम इस सूत्र के द्वारा ज्ञात कर सकते हैं। इसके बाद अंतिम परंपरागत तकनीक की ओर बढ़ते हैं, जिसे कहते हैं बजटरी कंट्रोल या बजटीय कंट्रोल या बजटीय नियंत्रण। इसमें क्या है कि आपने बच्चों बजट पहले भी घरों पे सुना होगा कि आपके घर में भी बजट बनता है, या आप कुछ खरीदने जाते हैं दुकानों पे तो वहाँ पे भी सुनते हैं कि सर आपका बजट क्या है। मान लीजिए आप टीवी ही लेने जा रहे हैं तो वहाँ पे जो सेल्समैन होगा वो ज़रूर पूछेगा कि सर आपका बजट क्या है, आपको किस रेंज का टीवी चाहिए। तो बच्चों बजट से हम क्या समझते हैं कि एक विवरण होता है जो कि हमें यह ज्ञात कराता है कि हमें हमारा जो पॉइंट है या किस एंड पॉइंट तक हम किसी कार्य को कर सकते हैं। अब अगर हम इसे नियंत्रण से जोड़ें तो हम इसे इस तरह परिभाषित कर सकते हैं कि यह इस तरह का विवरण होता है जो भावी परिणामों को जानने के लिए हमारी सहायता करता है और इनको प्राप्त करने के लिए कितना खर्च होने वाला है यह भी ज्ञात कराता है। तो बच्चों अब बजटरी कंट्रोल को या बजट को समझने के बाद आइए हम ये जानते हैं कि उसमें कौन-कौन सी तरह के बजट होते हैं। एक तो विक्रय बजट होता है, उत्पादन बजट होता है, फिर वित्तीय बजट भी होता है और रोकड़ बजट भी होता है। इस तरह के बजट जो हैं इस बजटी कंट्रोल में क्या होता है, इंक्लूडेड होते हैं या इन्वॉल्व होते हैं। अब बजटीय जो विवरण है उससे कंपनी को किस तरीके के लाभ हो सकते हैं। पहला लाभ ये होता है कि उनका उद्देश्यों पर क्या होता है, ध्यान केंद्रित हो जाता है कि उनको पता है कि उनको इतने बजट के अंदर अपने कार्य का समापन करना है या अपने उद्देश्यों को प्राप्त करना है, तो वह अपने कार्य की ओर ही अग्रसर रहते हैं और क्या करते हैं, उनका ध्यान वो इधर उधर प्रेषित नहीं करते हैं। इसके बाद होता है कि प्रगति की तुलना कर सकते हैं, संसाधनों का बंटवारा कर सकते हैं, क्योंकि कोई भी फर्म एक विभाग के द्वारा नहीं चलता, वो कई विभागों में बटा होता है। तो बजट के अनुसार जिस संसाधन की आवश्यकता जिस डिपार्टमेंट में होगी या जिस विभाग में होगी उसे वह दिया जाएगा। और इसके बाद समन्वय स्थापित करना, अब क्योंकि उसी बजट में सबको कार्य करना है तो तालमेल होना ज़रूरी है। जब किसी रिसोर्सेज की ज़्यादा से ज़्यादा आवश्यकता एक विभाग को है तो वो उसको दिया जाए। उसके बाद अगर दूसरे विभाग को भी उसकी आवश्यकता पड़ती है तो अगर आ, वो स्टोर में है या उसे शेयर कर सकते हैं तो उसे शेयर कर लिया जाएगा। उसके बाद आता है प्रभावशाली नियंत्रण, किस तरीके से नियंत्रण रखा जाए पूरे बजट पे, ये बजट के द्वारा ही पता चलता है, क्योंकि मान लीजिए दस लाख का बजट है, अब इससे बाहर चले जाएंगे तो ऑब्वियसली हानि होनी है। इसके बाद आता है साधनों का सदुपयोग, कि जो रिसोर्सेस अवेलेबल हैं या संसाधन हमारे पास हैं उसको अपने दिए गए बजट में किस तरीके से हम अच्छी तरीके से प्राप्त कर सकते हैं। तो इस तरीके से हम जो बजटीय नियंत्रण है उस तकनीक को जानते हैं, जो कि एक परंपरागत तकनीक की अंतिम तकनीक थी।
इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं मॉडर्न टेक्निक्स की ओर, जिसे आधुनिक तकनीक कहते हैं हिंदी में। ये तकनीकें आजकल फर्म्स जो हैं बहुत यूज़ में लेके आ रही हैं। इसमें जो पहली तकनीक है वो है विनियोग पर प्रतिफल यानी रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट। बच्चों, इसमें क्या होता है, जो इसमें लागत लगती है या जो इन्वेस्टमेंट विनियोग किया जाता है उसमें उनको वापस या प्रतिफल कितना मिल रहा है वो कैलकुलेट किया जाता है। इसमें जो प्रतिफल मिलता है वो दो अलग-अलग कंपनियों का भी कैलकुलेट किया जा सकता है। अब अगर हम आरओआई का जो किस सूत्र के द्वारा आरओआई निकालें हम उसको देखें तो जो आरओआई है उसका सूत्र कुछ इस प्रकार है कि शुद्ध क्रय बटे विक्रय गुणे विक्रय बटे कुल विनियोग। अब इसमें हम विक्रय और विक्रय को कैंसिल कर देते हैं तो इसका फाइनल जो स्टेटमेंट या सूत्र आता है वो विनियोग का पर प्रतिफल बराबर हो जाएगा शुद्ध क्रय बटे कुल विनियोग। अब उससे होने वाले लाभों को अगर हम देखें तो वो कुछ इस प्रकार है कि संसाधनों को प्रभावी ढंग से कैसे प्रयोग किया जाना है ये आरओआई की मदद से समझ सकते हैं। और आरओआई की जो तुलना है चालू वर्ष और पिछले वर्ष की जो डेटा आता है या जो पिछला वर्ष से जो लाभ अर्जित किया है और चालू वर्ष के जो विचलन है उन दोनों को क्या किया जाएगा, उनका मूल्यांकन किया जाएगा, उनका बीच कंपैरिजन किया जाएगा और उसके बाद ही कोई रिजल्ट निकाला जाता है। अब तीसरा बिंदु जो यह लाभ कहता है कि यह विनियोजित पूंजी के संतुलित प्रयोग को दिखाता है। और चौथा और अंतिम लाभ कहलाता है कि यह लाभों पर ध्यान केंद्रित करता है और उन्हें विनियोजित पूंजी के पास संबंधित करता है। तो बच्चों, इस तरीके से हमने जो मॉडर्न टेक्निक में फर्स्ट टेक्निक यूज़ की रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट या विनियोग पर प्रतिफल, उसके सूत्र को जाना, उसके कॉन्सेप्ट को जाना और उससे होने वाले कंपनी को लाभ को जाना। आइए हम नेक्स्ट टेक्निक की ओर चलते हैं।